गौरी देवी राजकीय महिला महाविद्यालय अलवर में मैं doctor V N Pandey B.Sc भाग तृतीय प्राणी शास्त्र की कक्षा का स्वागत करता हूँ। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे हैबिटेट इकोलॉजी के बारे में। हैबिटेट का अर्थ होता है आवास, और जैसा आप जानते हैं इकोलॉजी का अध्ययन आवास का ही अध्ययन है। तो जो पारंपरिक इकोलॉजी का अध्ययन किया जाता था उसमें विभिन्न प्रकार के आवासों का, विभिन्न प्रकार के हैबिटेट का अध्ययन अलग-अलग किया जाता था और उन सबको मिला करके इकोलॉजी कहलाती थी। तो हैबिटेट इकोलॉजी इकोलॉजी के अध्ययन की पारंपरिक पद्धति है। मुख्य तौर पर पृथ्वी पर चार प्रकार के हैबिटेट या आवास पाए जाते हैं। सबसे प्रथम मेराइन हैबिटेट या जिसको हम समुद्री आवास कहेंगे। दूसरा फ्रेश वाटर हैबिटेट जिसको स्वच्छ जल का आवास कहेंगे, और तीसरा एस्चुराइन हैबिटेट जिसको बेला संगम कहते हैं, और चौथा टेरेस्ट्रियल हैबिटेट या स्थलीय आवास। इन सभी प्रकार के आवास की प्रकृति और गुण भिन्न भिन्न होते हैं और उन्हीं के अनुसार वहाँ पाए जाने वाले प्लांट्स और एनिमल्स में भी भिन्नता पाई जाती है। प्लांट या एनिमल्स इनमें से किसी भी आवास में रह रहे हों, वो अपने आवास के लिए अनुकूलित होते हैं, एडाप्ट करते हैं, एडाप्टेशन उनमें होता है और तभी वो वहाँ सर्वाइव कर पाते हैं। तो आज हम चर्चा करते हैं मेराइन हैबिटेट या समुद्री आवास की। पृथ्वी के सभी प्रकार के ये चार प्रकार के जो आवास बताए हैं, इनमें ये सबसे बड़े प्रकार का आवास है। समुद्र और समुद्र की खाड़ियाँ ये मिला करके पृथ्वी के पूरे के पूरे क्षेत्र का सत्तर प्रतिशत भाग कवर करते हैं और इससे स्पष्ट है कि ये सबसे बड़ा आवास है। समुद्री आवास के लक्षणों के बारे में जानते हैं। सबसे पहले समुद्री आवास की प्रकृति लगभग स्थिर होती है, वहाँ परिवर्तन अपेक्षाकृत कम होते हैं, बदलाव अपेक्षाकृत कम होते हैं, और ये इसलिए क्योंकि यहाँ आकार बहुत बड़ा है और इस बहुत बड़े आकार में कुछ अगर परिवर्तन होता है तो वो पूरे को बहुत अधिक प्रभावित नहीं कर पाता है।
तो देखेंगे क्या-क्या लक्षण हैं। सबसे पहला नंबर वन, समुद्र की गहराई परिवर्तन अलग-अलग हो सकती है अलग-अलग क्षेत्रों में। कुछ ऐसे भाग हो सकते हैं जो इंटरटाइडल जोन कहते हैं, जहाँ ज्वार आते रहते हैं। ऐसे क्षेत्र अपेक्षाकृत कम गहराई गहराई के होंगे, तीस चालीस हज़ार फुट के हो सकते हैं, जबकि दूसरे क्षेत्र दसों किलोमीटर तक लम गहरे हो सकते हैं। तो गहराई बहुत अधिक परिवर्तनीय है, कहीं पर कुछ हज़ार मीटर और कहीं पर दसों हज़ार मीटर हो सकती है। समुद्र के तापमान की अगर बात करें तो जो आर्कटिक के समुद्र हैं वहाँ का टेम्परेचर माइनस दो डिग्री या और भी नीचे तक चला जाता है, और जो गर्म समुद्र हैं वहाँ का टेम्परेचर लगभग थर्टी टू डिग्री सेल्सियस होता है। लेकिन किसी एक स्थान पर पूरे वर्ष के तापमान में पाँच डिग्री सेल्सियस से अधिक का अंतर समुद्र में नहीं होता, जबकि आप जानते हैं कि स्थलीय भागों में ये अंतर बहुत अधिक हो सकता है। स्थलीय भागों में सर्दियों का तापमान ज़ीरो डिग्री तक पहुंचता है और रेगिस्तान में गर्मियों का तापमान पचास डिग्री तक पहुंचता है। तो पचास डिग्री सेल्सियस तक का अंतर स्थल में पाया जा सकता है, लेकिन समुद्र में पूरे वर्ष में अधिकतम और न्यूनतम का अंतर किसी एक स्थान पर पाँच डिग्री सेल्सियस से अधिक नहीं होगा। और इसीलिए हमने कहा कि अपेक्षाकृत यहाँ का जो वातावरण है, क्लाइमेट है, वो स्थिर है। समुद्र की दूसरी विशेषता यह है कि इसमें जो साल्ट्स होते हैं, लवण की मात्रा होती है, वो अधिक होती है। ऐसा इसलिए होता है कि समुद्र में विभिन्न नदियों का जल या स्थलीय भागों का जल पहुंचता है, और जब ये पहुंचता है तो ये अपने साथ बड़ी मात्रा में साल्ट लेकर के जाता है। समुद्र का पानी इवेपोरेट होता है, उसका वाष्पीकरण होता है, लेकिन वाष्पीकरण में जो साल्ट हैं वो वाष्प बन के नहीं जाते, और इसलिए समुद्र के पानी का अधिक खारा होना स्वाभाविक है। गैसों की अगर बात करें तो समुद्री जल में ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन आदि घुलित अवस्था में पाई जाती है। कितनी मात्रा हो इन गैसों की घुली हुई, ये निर्भर करता है कि समुद्र कितना गहरा है और वहाँ तापमान कितना है।
अगर कम गहराई वाला स्थान है तो वहाँ ऑक्सीजन अधिक होगा, अधिक गहराई वाला स्थान है तो वहाँ ऑक्सीजन कम होगा। इसी प्रकार जो कोल्ड वाटर होगा वहाँ ऑक्सीजन अधिक होगा और जो हॉट वाटर होगा, गर्म होगा अपेक्षाकृत, तापमान अगर अधिक होगा वहाँ का, तो वहाँ ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाएगी। तो इसलिए अधिक गहरे समुद्र में ऑक्सीजन कम होगा और ऊपर सरफेस पर ऑक्सीजन अधिक होगा। सरफेस पर इसलिए अधिक ऑक्सीजन होता है कि वहाँ का पानी निरंतर हिलता डुलता रहता है, चलता रहता है और उसमें ऑक्सीजन घुलती हुई रहती है, जबकि नीचे के जल तक ही ऑक्सीजन नहीं पहुँच पाती है। अगला फैक्टर है प्रकाश। प्रकाश समुद्र में लगभग 6000 फीट की गहराई तक पहुँचता है। कितनी गहराई पर पहुँचे ये निर्भर करता है कि समुद्र वहाँ कितना गतिमान है या स्थिर है। अगर स्थिर है जल तो प्रकाश अधिक गहराई तक पहुँचेगा और अगर जल वहाँ पर टर्बुलेंट है तो प्रकाश कम गहराई तक पहुँच पाएगा। इसी प्रकार अगर पानी गंदला है, टर्बिड है, तो उसमें प्रकाश कम गहराई तक पहुंचेगा और अगर पानी स्वच्छ है तो प्रकाश अधिक गहराई तक पहुंचेगा। और गहरे समुद्र में अगर चार चार किलोमीटर के नीचे गहरे जाएँ तो पूर्ण रूप से अंधेरा ही रहता है, वहाँ बिल्कुल ही प्रकाश नहीं पहुँचता। एक और बड़ा फैक्टर है प्रेशर, दबाव। क्योंकि बहुत अधिक पानी की मात्रा होती है, जैसा मैंने बताया कि अनेकों किलोमीटर की गहराइयाँ होती हैं, तो ऐसे में बहुत अधिक पानी का दबाव वहाँ बना रहता है। जितना गहराई पर जाएंगे उतना ही पानी का प्रेशर या दबाव बढ़ता जाएगा और जंतु को या पादप को इस दबाव के लिए अनुकूलित होना पड़ता है, एडाप्टेशन डेवलप करने पड़ते हैं। तो ऊपर जो कारण बताए उनमें लगता है कि समुद्र का जीवन बहुत चैलेंजिंग हो सकता है, लेकिन इन सब तमाम चुनौतियों के बाद भी समुद्र में लगभग सभी जीवों के समूह पाए जाते हैं। सभी फाइलम और के वहाँ पर सदस्य पाए जाते हैं। और जो सबसे गहरा समुद्र होता है, बॉटम ऑफ the सी, वहाँ भी जीव पाए जाते हैं। तो समुद्र का कोई भी स्थल जीवों से विहीन नहीं है, सभी स्थलों पर जीव हैं और लगभग जंतु जगत के सभी संघ समुद्र में, सभी फाइलम समुद्र में उपस्थित हैं। एक एम्फीबिया एक ऐसा क्लास है जो कि समुद्र में नहीं पाया जाता है।
अब हम मेराइन बायोटा की बात करते हैं, समुद्र में पाए जाने वाले जीव समुदाय की बात करते हैं। समुद्र का जीव समुदाय बहुत ही भिन्न भिन्नता लिए हुए है, बहुत सी उसमें भिन्नताएँ पाई जाती हैं। अगर जंतुओं की बात करें तो इनको दो रूपों में हम ग्रुप कर सकते हैं, पेलेजिक और बेंथिक। जो समुद्र में ऊपर की तरफ हैं, सरफेस पर हैं, खुले समुद्र में हैं, वो पेलेजिक फॉर्म कहलाते हैं और जो गहराई में पाए जा रहे हैं उनको बेंथिक फॉर्म कहा जाता है। तो पेलेजिक और बेंथिक इनके फर्दर सब डिवीजन से आगे चर्चा करेंगे। सबसे पहले पेलेजिक जीवों की बात करें। ये खुले समुद्र में अर्थात समुद्र के ऊपरी भाग में पाए जाते हैं। इनके दो समूह हो सकते हैं, प्लैंकटन और नेक्टन। प्लैंकटन ऐसे जीव होते हैं जिनमें स्वयं गति करने की क्षमता बहुत सीमित होती है। वे पानी के प्रवाह के साथ पैसिवली एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा सकते हैं या वायु के साथ जा सकते हैं, लेकिन स्वयं के द्वारा लंबी गति, विशेष गति नहीं कर सकते हैं। ऐसे जीव माइक्रोस्कोपिक होते हैं, अत्यंत सूक्ष्म आकार के होते हैं और इनमें प्रोटोजोआ शामिल हो सकता है, क्रस्टेशिया के लार्वा शामिल हो सकते हैं, अन्य जीवों के लार्वा, हेलमिंथ के लार्वा, सीलेंट्रेटा के लार्वा, मोलस्का के लार्वा, इकाइनोडर्मेटा के लार्वा, इन सभी जीवों के लार्वा इनमें शामिल हो सकते हैं। ये छोटे जीव हैं। जो प्लैंकटॉन्स प्लांट किंगडम को बिलोंग करते हैं, अर्थात जिनमें फोटोसिंथेटिक कैपेसिटी पाई जाती है, फोटोसिंथेसिस प्रकाश संश्लेषण किया जा सकता है जिनके द्वारा, उनको फाइटोप्लैंक्टन कहते हैं। और जो जंतु जगत से संबंधित प्लैंकटन्स हैं जिनमें स्वयं पोषण की क्षमता नहीं पाई जाती है, वो जूओप्लैंक्टन्स हैं। नेक्टन ऐसे जीव होते हैं जो स्वतंत्रता पूर्वक समुद्र में तैर सकते हैं। इनके पास तैरने के लिए अंग होते हैं और उन अंग की सहायता से ये गति कर सकते हैं। तो ये आर्थ्रोपोडा हो सकते हैं, वेल हो सकते हैं, मैमेलिया के सदस्य सील हो सकते हैं, मछलियाँ हो सकते हैं, कछुए और अनेक प्रकार के पक्षी हो सकते हैं, समुद्री पक्षी। ये सभी जीव अपने स्वयं के मांसपेशियों की सहायता से गति करते हैं, तैरते हैं, चलते हैं।
तो ये हमने बात की पेलेजिक जीवों की। अब बात करते हैं बेंथिक की। बेंथिक वो जीव हैं जो समुद्र में गहराई पर पाए जाते हैं, या हम उन्हें कह सकते हैं कि वो बॉटम ड्वेलर्स हैं, तलछट पर रहने वाले जीव हो सकते हैं या गहराई में रहने वाले जीव हो सकते हैं। ये अधिकांश सक्रिय नहीं होते हैं, निष्क्रिय होते हैं। अधिकांश में चलन की क्षमताएँ भी बहुत अधिक नहीं होती हैं और इनमें जोनेशन पाया जाता है। ऊपर से नीचे जाएं तो जोन्स पाई जाती हैं। तो इनको देखें कौन-कौन सी जोन्स हैं। नेरिटिक या शैलो वाटर जोन और ओशनिक या डीप वाटर जोन। सबसे पहले शैलो वाटर जोन या नेरिटिक जोन की बात करें तो ये शैलो वाटर अर्थात उथला समुद्र का क्षेत्र होता है और इस क्षेत्र में प्रकाश पूरे के पूरे जल तक पहुंचता है, अर्थात यहाँ प्रकाश की उपलब्धता अधिक होती है। प्रकाश अधिक होने के कारण यहाँ प्रोड्यूसर्स, फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म, प्रकाश संश्लेषण करने वाले जीवों की संख्या काफ़ी अधिक होती है। इस जोन को, नेरिटिक जोन को तीन उपभागों में बांटा गया है। सबसे पहला इंटरटाइडल जोन, इसको लिटोरल जोन भी कहते हैं। ये वो भाग है जहाँ पर ज्वार भाटा चलते रहते हैं। ऐसा भाग जीवों का बहुत ही पसंद का स्थान होता है, फेवरेट प्लेस होता है वहाँ रहने के लिए, क्योंकि वहाँ लाई प्रकाश की उपलब्धता, ऑक्सीजन की उपलब्धता, खनिज तत्वों की उपलब्धता, कार्बन डाइऑक्साइड की उपलब्धता, ये सभी उपलब्धता यहाँ बहुत अधिक होती है। और प्रोटोजोआ से कॉर्डेटा तक के सभी समूह यहाँ पर पाए जा सकते हैं इंटरटाइडल या लिटोरल जोन में। दूसरी जोन है सबटाइडल जोन। इंटरटाइडल जोन के आगे का भाग जहाँ लगभग डेढ़ सौ फुट की गहराई है, ये सबटाइडल जोन कहलाता है। यहाँ प्रोड्यूसर और कंज्यूमर्स दोनों ही अच्छी संख्या में पाए जाते हैं। और उसके बाद का क्षेत्र लोअर नेरिटिक जोन कहलाता है। ये उसके भी सबटाइडल जोन के भी आगे का क्षेत्र है, वहाँ से कंटिनेंटल शेल्फ तक ये प्र-, प्रसारित रहता है, फैला रहता है। यहाँ पर जीवों की संख्या अपेक्षाकृत कम है।
यहाँ पर प्रकाश भी कम पहुँचता है और इसीलिए जीव भी कम है। तो ये हमने बात की नेरिटिक जोन की, उसके भागों की। और अब चर्चा करते हैं ओसेनिक जोन, समुद्री क्षेत्र जिसको कहते हैं। कंटिनेंटल शेल्फ अर्थात जहाँ नेरिटिक जोन समाप्त हो गया उसके बाद का क्षेत्र ओशनिक जोन कहलाता है। इसको भी तीन भागों में बांटा गया है। एक तो बेथाइल जोन कहलाता है, ये लगभग 6000 फीट की गहराई तक का जोन है। जैसे जैसे गहराई बढ़ती जाती है, 600 फीट से 6000 फीट तक की गहराई तक ये बेथाइल जोन पाया जाता है। जैसे जैसे गहराई बढ़ती है पानी का तापमान कम होता चला जाता है और यहाँ प्रकाश बहुत कम होता है और जीवों की संख्या भी कम ही होती है। बेथाइल जोन के अगला हिस्सा जो है, जो 6000 फीट से आगे की गहराई जहाँ पर है, इसको एबाइसल जोन कहते हैं। ये दूसरे, दूसरा जोन है। यहाँ जल बहुत ही ठंडा रहता है, यहाँ टेम्परेचर बहुत कम होता है, ऑक्सीजन की मात्रा भी कम ही होती है। यहाँ पर पूर्ण रूप से अंधेरा रहता है और बॉडी कलरेशन यहाँ के जंतुओं का डार्क होता है। नेत्र अगर उपस्थित पाए जाते हैं तो बहुत बड़े नेत्र होते हैं। अनेक जीवों में यहाँ प्रकाश उत्पादन की क्षमता हो, होती है, जिसको, जिसके कारण ये अपनी उपस्थिति प्रदर्शित कर सकते हैं। और उसके भी आगे का जोन है उसको हडाल जोन कहते हैं। हडाल जोन अत्यंत गहरा समुद्र का भाग होता है और वहाँ जीवों की संख्या बिल्कुल ही नगण्य होती है, बहुत कम होती है, लेकिन जीव वहाँ भी पाए जाते हैं। तो ये हुआ समुद्री क्षेत्र का विभिन्न भागों में विभाजन किया गया। अगर हम इन जनरल सिर्फ दो भागों में बांटना चाहें समुद्र को, तो जिन क्षेत्रों में प्रकाश पहुँच रहा है उनको यूफोटिक जोन कहेंगे और जिन क्षेत्रों में प्रकाश नहीं पहुँच रहा है उनको एफोटिक जोन कहेंगे। तो ये यूफोटिक जहाँ प्रकाश पहुँच रहा है और एफोटिक जहाँ प्रकाश नहीं पहुँच रहा है। तो चाहे नेरिटिक जोन हो चाहे ओशनिक जोन हो, उनमें सभी में अगर प्रकाश पहुँच रहा है तो वो भाग यूफोटिक कहलाएगा और अगर प्रकाश नहीं पहुँच रहा है तो वो भाग एफोटिक जोन कहलाएगा।
तो इस तरह से बच्चों आज हमने चर्चा की समुद्री प्रकार के आवास की, और अगले दिन अब हम चर्चा करेंगे फ्रेश वाटर हैबिटेट की, स्वच्छ जल के आवास की। कोई प्रश्न हो तो आप यूट्यूब जो पर जो ये डाला जाता है उसके नीचे भी कमेंट लिखने की व्यवस्था होती है, तो यूट्यूब के नीचे पब्लिक कमेंट में आप अपना प्रश्न डाल सकते हैं, वहाँ मैं आपके उत्तर दे दूँगा। या आप व्हाट्सएप पर प्रश्न भेजें तो वहाँ भी आपको उत्तर मिल जाएगा। और अगर आप कॉलेज में आकर के चर्चा करके अपने प्रश्न का समाधान चाहते हैं तो ये इसमें यहाँ भी आपका स्वागत रहेगा। आप कॉलेज में भी आकर के अपने प्रश्न का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद विद्यार्थियों।